Hello everyone, welcome to competition career point. मैं आज आप लोगों के लिए गोदान उपन्यास से संबंधित 185 प्लस Mcq यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का आज हम लोग प्रैक्टिस सेट 4 आज कवर करेंगे, जिसमें 35 प्लस आपको Mcq देखने को मिलेंगे। शुरुआत करने से पहले अगर आपने JssccglHindipaper 2 या महिला पर्यवेक्षिका या सहायक आचार्य 6 से 8 वर्ग की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपने हिंदी पेपर 2 चूज किया है तो उसी के तहत आपको ये सारे कंटेंट देखने को मिलेंगे, जैसे कंप्लीट नोट्स, कंप्लीट नोट्स, 20 टेस्ट सीरीज, ओके, दोनों का प्राइस जो है अलग-अलग रहेगा और ये सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेगा और ये सब सारे आपको पीडीएफ फॉर्म मिलेंगे जो कि पेड पीडीएफ होंगे। और ये है व्हाट्सअप नंबर, आपको ओनली मैसेज के थ्रू ही इंफॉर्मेशन गेन करना है। ये व्हाट्सएप नंबर, इसी व्हाट्सएप नंबर आपको मैसेज करके इंफॉर्मेशन गेन कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिएगा तो वहां पर सारे आपको मेंशन देखने को मिलेगा। ओके, और ये कंप्लीट नोट्स के और भी मैं बता रहा हूँ, इंडिविजुअल टॉपिक का भी आपको पीडीएफ मिल सकता है, जैसे भाषा का मिल सकता है, हिंदी साहित्य के इतिहास का मिल सकता है, नाटक का, कहानी का, ये सारे आपको मिल सकते हैं, काव्यविधि का, काव्य कुंज का, ऐसे भी आप लोग जिसको जो भी अगर जिसको नीड है कि जिसको ज़रूरत है और जिसके पास टाइम नहीं है वही पीडीएफ लें। अगर जिसके पास टाइम है तो मैंने सारे लगभग लगभग ऑलमोस्ट आपको यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट में सारे वीडियो आपको अवेलेबल है, तो वहाँ से भी देख के आप खुद से नोट्स बना सकते हैं। शुरुआत करते हैं हम लोग। इससे पहले गोदान उपन्यास मैंने प्रैक्टिस सेट 1 2 3 डाला हूँ, उसे जरूर से देखिए। ये प्रैक्टिस सेट 4 है जिसमें हम लोग 35 Mcq देख रहे हैं। मानव चरित्र पर प्रकाश डालना और रहस्यों को खोलना ही उपन्यास का मूल तत्व है। उपन्यास के बारे में यह किसका विचार है? तो बिल्कुल जाहिर है यह प्रेमचंद की का विचार है। नेक्स्ट है, प्रेमचंद के किस उपन्यास को औपन्यासिक महाकाव्य की संज्ञा दी गई है? तो विकल्प बी गोदान। नेक्स्ट है, किस विकल्प के अंतर्गत लिखित कोई एक स्त्री पात्र गोदान की कथा में नहीं है? देखिए झुनिया, सिलिया, गोविंदी ये सब सारे गोदान के, गोदान में स्त्री पात्र हैं। रूपा, चूहिया, नोहरी ये भी है, लेकिन देखिए धनिया मालती है लेकिन वृंदा नहीं है। विकल्प क्या होगा? सी सही उत्तर होगा। देखिए सोन, सोना, रूपा, सोना, पुन्नी, सरोज सारे ये आपको देखने को मिलेंगे। संसार में गौ बनने से काम नहीं चलता, तो गोदान में यह कथन किसका है? जितना दबो उतना ही लोग दबाते हैं, थाना, पुलिस, कचहरी, अदालत सब है हमारी रक्षा के लिए, लेकिन रक्षा कोई नहीं करता, चारों तरफ लूट है। गोदान में यह कथन किसका है? तो बिल्कुल विकल्प ए राम सेवक जी का है। नेक्स्ट है, मालती बाहर से तितली है, भीतर से मधुमक्खी। मालती के व्यक्तित्व के संबंध में ये टिप्पणी किसकी है? तो विकल्प बी लेखक की। नेक्स्ट है, प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से प्रेमचंद के उपन्यासों का सही क्रम है। तो पहले रंगभूमि, निर्मला, कर्मभूमि, गोदान, विकल्प सी। यहां देखिए रंगभूमि जिसका प्रकाशन 1925, निर्मला 1937, कर्मभूमि 1932 और गोदान 1936 ईस्वी। गोदान उपन्यास का होरी राम अवध प्रांत के किस गांव के रहने वाला किसान था? तो विकल्प ए बेलारी। यह तथ्य किस उपन्यास से संबंधित है? तो विकल्प डी हो जाएगा गोदान। डॉक्टर गोपाल राय के अनुसार गोदान में पात्रों की संख्या कितनी है? तो विकल्प डी चौरासी, जिसे पुरुष पात्र बताया गया छप्पन और स्त्री पात्र अट्ठाईस। गोदान भारतीय किसानों का मर्म स्पर्शी, करुण और त्रास दस्तावेज है। यह कथन किस आलोचक का है? तो विकल्प ए डॉक्टर बचन सिंह का है। नेक्स्ट है, गोदान ग्रामीण जीवन एवं कृषि संस्कृति का महाकाव्य है। यह कथन किस आलोचक का है? तो विकल्प ए डॉक्टर गोपाल राय जी का है। नेक्स्ट है, होरी ने मंगरू शाह से बैल खरीदने के लिए कितने रुपए लिए थे? तो विकल्प बी साठ। झुनिया के पिता का क्या नाम था? तो विकल्प बी भोला। नेक्स्ट है, गुड़ से मारने वाला जहर से मारने वाला की अपेक्षा कहीं अधिक सफल हो सकता है। गोदान उपन्यास में यह कथन किसका है? तो डॉक्टर प्रोफेसर मेहता जी का है, प्रोफेसर मेहता जी का है।
नेक्स्ट प्रश्न जो है, किसी किसी को भी दूसरे के श्रम पर मोटे होने का अधिकार नहीं है, उपजीवी होना घोर लज्जा की बात है। गोदान उपन्यास में यह कथन किसका है? तो डॉक्टर मालती जी का है, मिस मालती। मिस्टर खन्ना की पत्नी का क्या नाम था? तो विकल्प डी कामनी। मालती ने डॉक्टरी की पढ़ाई कहां से की थी? तो विकल्प ए इंग्लैंड। निम्नलिखित में से किस पात्र को नवयुग की साक्षात प्रतिमा कहा गया है? तो मालती को। नेक्स्ट है, विवाह को मैं सामाजिक समझौता समझता हूं और उसे तोड़ने का अधिकार ना पुरुष को है ना स्त्री को। गोदान उपन्यास में यह कथन किसका है? तो मेहता जी का है। गोदान की विडंबना यह है, जिंदगी में जो गाय नहीं मिलती मरने पर उसी गाय को दान करने के लिए कहा जाता है। कथन किस आलोचक का है? तो डॉक्टर नामवर सिंह का है। गोदान में यथार्थ अपनी पूरी भयावहता के साथ नंगा खड़ा है। कथन किस आलोचक का है? तो डॉक्टर नामवर सिंह का है। अगर आप उत्तर भारत की समस्त जनता के आचार विचार जानना चाहते हैं तो प्रेमचंद के उत्तम परिचायक आपको नहीं भाषा भाव, रहन सहन, आशा आकांक्षा, सुख दुख, सूझबूझ मिल सकता है। कथन किस आलोचक का है? तो विकल्प सी हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। नेक्स्ट है, गोदान भारतीय किसान की निष्क्रियता की महान ट्रेजेडी है। कथन किस आलोचक का है? तो विकल्प बी नामवर सिंह। नेक्स्ट है, गोदान की मूल समस्या ऋण की समस्या है। कथन किस आलोचक का है? तो विकल्प सी डॉक्टर रामविलास शर्मा जी का है। नेक्स्ट है, गोदान आदि में लिखता कृष्णाकार कौन है? तो विकल्प बी जैनेन्द्र कुमार। खन्ना पूंजीवादी की प्रतिमूर्ति का है। खन्ना पूंजीवादी की प्रतिमूर्ति का है। विकल्प बी डॉक्टर लक्ष्मी सागर। नेक्स्ट है, होरी का चरित्र भारत के अजय किसान का चरित्र है। गोदान उसके भगीरथ परिश्रम की कथा है। कथन किस आलोचक का है? तो रामविलास शर्मा जी का कथन है।
गोदान उपन्यास में कितने प्रकरण है? तो विकल्प ए 36 या अध्याय भी बोल सकते हैं आप लोग। निम्नलिखित में से होरी के चरित्र की विशेषता नहीं है, तो विकल्प डी हो जाएगा पूंजीवादी का विरोधी। गोदान भारतीय दाम्पत्य जीवन का शोक गीत है, कथन किस आलोचक का है? तो विकल्प डी डॉक्टर नामवर सिंह। हम मानवता का वह पद ना पा सकेंगे जिस पर पहुंचना ही जीवन का अंतिम लक्ष्य है। गोदान उपन्यास में यह कथन किस पात्र का है? तो विकल्प ए राय साहब। गोदान उपन्यास के पात्र भोला ने सोने की हंसिया किसे कहा है? तो विकल्प सी गृहस्थी को। गोदान उपन्यास के किस पात्र की बंबई में दूध की दुकान थी? तो विकल्प बी झुनिया की पति की। नेक्स्ट है, व्यवहार में हम भाई के अर्थ का कितना ही दुरुपयोग करें, लेकिन उसकी भावना में जो पवित्रता है वह हमारी कालिमा के से भी से कभी मलिन नहीं होती। गोदान उपन्यास में यह कथन किसका है? तो विकल्प बी लेखक का है। नेक्स्ट है, हीरा की पत्नी का नाम क्या था? तो विकल्प बी पुन्नी या पुनिया भी बोल सकते हैं आप। आज का अंतिम प्रश्न जो है, पंडित दातादीन कितने साल के थे? तो विकल्प सी हो जाएगा 70। ये था कुछ आपको जो छूटे हुए जो प्रश्न थे गोदान उपन्यास से रिलेटेड। अगर इसके साथ और भी कुछ प्रश्नों का संग्रह होगा, कलेक्शन होगा, तो आपको देखने को जरूर मिलेगा पार्ट 5 के रूप में, ताकि मैं बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट देने की कोशिश करता हूं कि ताकि आपका एग्जाम में ऐसे प्रश्न आपको छूटे नहीं। Okay okay, thank you so much for watching my video.